हेलो स्टूडेंट्स, तो बेटा नया टॉपिक अपन पढ़ते हैं, वो है कोलिजन्स। तो collision जो चैप्टर है इसमें हम केवल बेटा वो collision नहीं देखेंगे जो हम आम जिंदगी में देखते हैं, जैसे कि दो व्हीकल्स के बीच का जो collision होता है वो भी एक collision है। इसके अलावा हम देखते हैं टीवी में, सीरियल्स में कई बार कि दो तीर आपस में collision करते हुए दिखाते हैं, ठीक है, वो भी एक तरह का collision होता है। लेकिन यहाँ पर हम physics के हिसाब से collision पढ़ेंगे, मतलब हम यहाँ देखेंगे collision बगैर contact के भी हो सकता है, बगैर फिजिकल contact के भी collision संभव है। तो कोलिजन्स के अंदर क्या-क्या होता है, कोलिजन्स के होते वक्त या होने से पहले या होने के बाद किस तरीके से जो bodies होती हैं उनके अंदर घटनाएं होती हैं, वो इस चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो पहले है बेटा सिंपल डेफिनेशन की व्हाट इज collision. तो physics की जो डेफिनेशन है collision की, वो हम जो आम जिंदगी में देखते हैं उससे थोड़ी सी डिफर करती है, और वो ये है कि it is a small time interaction process, मतलब ये एक बहुत छोटे टाइम की घटना है in which object transfers their momentum partially और कंप्लीटली। तो ये जो डेफिनेशन ये बता रहा है कि जो collision है वो एक बहुत ही छोटे टाइम की घटना है जिसके अंदर bodies अपना पूरा या पार्शियली मोमेंटम ट्रांसफर करती हैं या एक्सचेंज करती हैं। अब मोमेंटम क्या होता है हम जानते हैं, मोमेंटम होता है product of mass into velocity. हमें पता ही बात की जो मोमेंटम होता है वो होता है एम इंटू वी। तो जो bodies होती है collision के अंदर वो उस छोटे से टाइम इंटरवल के लिए अपना पूरा या अपना पार्शियल मोमेंटम एक्सचेंज करती हैं या ट्रांसफर करती हैं। तो ये collision की एक तरीके से डेफिनेशन होती है। नेक्स्ट है कि for collision physical contact is not necessary. इसके अंदर लिखा हुआ है कि अगर collision होता है तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो contact हो, जो फिजिकल contact है वो हमेशा हो। और यही बात मैं आपको बोल रहा था कि physics में सिर्फ collision वो नहीं है बेटा जिसके अंदर contact होता है। Physics में हम उसे भी collision बोल सकते हैं जिसके अंदर contact ना हो, लेकिन ये डेफिनेशन फुलफिल हो कि मोमेंटम में चेंज हो, मतलब मोमेंटम पार्शियली या फुली एक्सचेंज हुआ हो या फुली चेंज हुआ हो, तो हम उसे बोलते हैं collision. तो इसका जो example है कि फिजिकल contact नहीं होता, उससे example है कि in Rutherford's experiment when alpha particle passing through a gold atom they gets deflected in small time duration. Here deflection means a change in direction of motion, but here particles don't touch each other.
मतलब क्या बता रहा है कि आपने एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ा होगा बेटा केमिस्ट्री में, या फिर हम Physics में भी आगे पढ़ेंगे रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट। उसमें क्या होता है, गोल्ड मेटल की कोई शीट होती है या फिर गोल्ड फॉइल एक शीट होती है, उस पर अल्फा पार्टिकल्स की बॉम्बरिंग की जाती है। तो जब पार्टिकल्स लगातार आ रहे होते हैं तो उनमें से कुछ पार्टिकल्स जो होते हैं वो बिना इसको टच किए हुए लौट जाते हैं, मतलब दे गेट्स डिफ्लेक्टेड। तो मतलब हजार में से या सौ में से कुछ पार्टिकल्स ऐसे जरूर होते हैं जो इसमें टच किए बिना ही वहां से लौट जाते हैं, लेकिन वो आए थे इस डायरेक्शन में। अगर हम वेलोसिटी की चर्चा करें तो आए थे पहले इस डायरेक्शन में आई कैप में, और डिफ्लेक्ट होकर चले जाते हैं दोबारा माइनस आई कैप में, 180 डिग्री पे डिफ्लेक्ट हो जाते हैं। तो यहां पर वो टच नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी उनका मोमेंटम बदल गया है क्योंकि उनकी डायरेक्शन बदल गई है। तो वही यहां पर लिखा हुआ है कि here deflection means a change in direction of motion, but here particles don't touch each other, लेकिन वहां पर पार्टिकल्स के बीच में फिजिकल कांटेक्ट नहीं होता है। तो ऐसी घटना को भी हम क्या बोलते हैं बेटा, collision कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे है basic term used in collision की कुछ बेसिक टर्म्स हैं जो बार-बार हम इस collision में यूज करेंगे, उन्हें एक बार समझ लेते हैं। तो पहली है हमारे लिए बेटा लाइन ऑफ मोशन, जिसे शॉर्ट में अपन बोलेंगे एल ओ एम। तो लाइन ऑफ मोशन के अंदर लिखा हुआ है कि it is a line along which objects move with some velocity generally defined for straight line motions. ये बता रहा है कि कोई भी एक लाइन जिसके अलोंग पार्टिकल्स या जिसके अलोंग बॉडीज कुछ वेलोसिटी रखती है उसे हम बोलते हैं लाइन ऑफ मोशन। और जनरली जो लाइन ऑफ मोशन होता है, वो जो वर्ड होता है वो बेसिकली स्ट्रेट लाइन मोशंस के लिए ही यूज किया जाता है। तो अगर समझना हो कि सिंपल नाम से भी लग रहा है लाइन ऑफ मोशन, मतलब जिस लाइन के अलोंग पार्टिकल्स की वेलोसिटी हो, ऑब्जेक्ट्स की वेलोसिटी हो, वही लाइन जो कहती है वो हो जाती है लाइन ऑफ मोशन। सो एग्जाम्पल बना हुआ है बेटा, जैसे मान लो कोई भी एक स्फेरिकल बॉडी हमने ली, तो अगर मान लो बॉडी इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, बॉडी की डायरेक्शन, बॉडी की जो वेलोसिटी है वो इस डायरेक्शन में है, तो ये जो डायरेक्शन होगी यही हो जाएगी उसकी लाइन ऑफ मोशन। या फिर यहाँ पर देखिए बेटा, यहाँ पर अगर इस बॉडी की बात करें तो इस बॉडी में अगर बॉडी इस लाइन पर मूव कर रही है, बॉडी, बॉडी की जो वेलोसिटी है वो इस लाइन के अलोंग है, पार्टिकल इस लाइन के अलोंग चल रहा है, तो यही लाइन हो जाएगी लाइन ऑफ मोशन। तो सिंपली कोई भी एक स्ट्रेट लाइन मोशन में अगर कोई भी जो पार्टिकल होते हैं या कोई भी बॉडी होती है वो जिस डायरेक्शन में मूव करती है उसे बोलते हैं लाइन ऑफ मोशन। आगे देखते हैं नेक्स्ट बेटा लाइन ऑफ Impact, जिसे बोलते हैं एल ओ आई या फिर लाइन ऑफ collision. तो लाइन ऑफ collision जो वाला वर्ड है इससे थोड़ा सा इसके बारे में चमकना शुरू होता है, थोड़ा सा लगता है आइडिया कि क्या हो रहा होगा। लाइन ऑफ collision मतलब एक वो लाइन जिसके अलोंग collision होने के दौरान, collision के टाइम पर फोर्सेस लगते होंगे। तो ये बात हम जानते हैं कि collision की डेफिनेशन में हमने बता दिया कि मोमेंटम बदलता है भाई।
अगर मोमेंटम बदला होगा तो न्यूटन का लॉ बताता है कि अगर मोमेंटम बदला है तो F बराबर D P by D T होता है बेटा। मतलब अगर फोर्स, अगर मोमेंटम बदला है तो कहीं ना कहीं फोर्स की बात हुई है। तो collision में अगर जो फोर्सेज होते हैं वो जिस लाइन के अलोंग लगते हैं उसे बोलते हैं बेसिकली लाइन ऑफ collision या फिर लाइन ऑफ impact. कुछ पॉइंट्स हैं इसको, कुछ पॉइंट्स हैं इसके जो हम वन बाय वन देखते हैं। पहला पॉइंट है it is a line along which forces are acting during collision, कि वो लाइन जिसके अलोंग collision के दौरान फोर्सेज लगते हैं। सेकंड है कि उसे फाइंड आउट कैसे करते हैं कि वो जो लाइन होती है वो किस तरीके से बनाई जाती है। तो वही लिखा हुआ है कि geometrically it is a line along common normal, it is a line along common normal drawn at the contact point. मतलब collision में जब जो contact पॉइंट हो रहा है उस contact पॉइंट पर जो कॉमन नॉर्मल डाला जाए वो कॉमन नॉर्मल ही हो जाता है लाइन ऑफ impact. फॉर एग्जाम्पल कि लेट सपोज ये दो bodies है बेटा और उसमें से अपन ने इसको मान लिया ए और इसको मान लिया बी। तो अगर इन दोनों पार्टिकल्स की बात करें तो बाय डेफिनेशन चलते हैं कि geometrically it is a line along common normal drawn at the contact point. तो सबसे पहले contact पॉइंट ढूंढते हैं बेटा। तो लेट सपोज इन दोनों का जो contact पॉइंट हो गया वो हो गया ये, तो ये हमारे लिए हो गया contact पॉइंट। अब मुझे इस contact पॉइंट पर नॉर्मल ड्रॉ करना है। अब किसी पॉइंट पर नॉर्मल कैसे ड्रॉ करें भाई? सिंपल, ये contact पॉइंट कौन सा आया ये, तो इस पर कॉमन नॉर्मल कैसे ड्रॉ करें? तो सबसे पहले उस पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ कर दिया, उस पॉइंट से पास होता हुआ। तो मैंने मान लिया ये एक टेंजेंट ड्रॉ हो गया, ये इस तरीके से एक टेंजेंट ड्रॉ कर दिया और इस टेंजेंट पर एक नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं जो दोनों के परपेंडिकुलर हो। इस टेंजेंट पे अगर कोई भी आप परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे तो हम जानते हैं ज्योमेट्री से कि टेंजेंट पे जो परपेंडिकुलर होता है वो रेडियस होती है। मतलब अगर इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर डालें तो वो एक रेडियस से पास होगा, वो एक सेंटर से पास होगा, सॉरी किससे पास होगा? सेंटर से। तो यहां से भी सेंटर से पास होगा और यहां से भी सेंटर से पास होगा। मतलब ये जो लाइन होगी जो मैंने रेड मार्कर से बनाई है, that is a line of impact. दोबारा देखें बेटा यहाँ पर कि ये दो bodies हैं, ये किस contact पॉइंट पर contact कर रही हैं। लेट सपोज ये जो बीच वाला पॉइंट है यहाँ पर इन दोनों का contact होगा, ये जो पॉइंट होगा यहाँ इनका contact हो गया। इस contact पॉइंट पर कॉमन नॉर्मल, तो कैसे निकालें? इस contact पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ कर देते हैं इस तरीके से दोनों से पास होने वाला एक कॉमन टेंजेंट, इस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें वो जो दोनों के सेंटर से पास होने वाली लाइन बन जाएगी। तो इस वाले केस में भी सिंपली जो ये वाला बनेगा, ये जो लाइन मैं रेड मार्कर से बनाऊंगा ये बन जाएगी लाइन ऑफ impact. तो हम अगर बार बार देखें तो हमें एक बात समझ में आ रही है कि स्फेरिकल bodies अगर हुई तो हमेशा उनकी जो लाइन ऑफ impact होगी वो दोनों सेंटर्स को मिलाने वाली लाइन ही होगी। तो वही हमने आगे लिख दिया कि for spherical bodies such as disc, sphere, a line joining their centre, कोई भी लाइन जो उनके सेंटर्स को ज्वाइन करेगी that will be the line of impact. वही उसकी लाइन ऑफ impact होगी, वही लाइन होगी जिसके अलोंग collision के ड्यूरिंग फोर्सेस लगेंगे। तो ये है लाइन ऑफ collision.
नेक्स्ट है बेटा एग्जांपल एक और, कि जैसे मान लो कि एक कोई बॉल है वो इस दीवार से कांटेक्ट करती है, तो जब से मान लो ये कोई ए बॉल है, ये नीचे आई, आने के बाद ये कहीं यहाँ पर आ गई, जब ये बॉल यहाँ पे आएगी तो ये कॉन्टेक्ट हो गया। इस कॉन्टैक्ट पॉइंट पे हमें पहले क्या निकालना पड़ेगा बेटा, कॉमन नॉर्मल निकालना है। तो अगेन वही बात कि पॉइंट पे कॉमन नॉर्मल कैसे निकाले, तो पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ किया गया होगा, ये हो गया टेंजेंट। इस टेंजेंट के परपेंडिकुलर देखें तो इस टेंजेंट के अगर आप परपेंडिकुलर देखोगे तो यही लाइन हो जाएगी, तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर लाइन हो गई ये, तो ये हो गई इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। मतलब जब बॉल नीचे collision होने के, नीचे collision करने के लिए जाएगी तो बॉल collision करते वक्त जो फोर्सेस लगाएँगी या बॉल पर और दीवार पर जो फोर्सेस लगेंगे वो इसी लाइन के अलोंग लगेंगे, मोमेंटम इसी लाइन के अलोंग चेंजेस होंगे। तो ये है इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। एक और देख लेते हैं कि मान लो दीवार इस तरीके से हो बेटा, हॉरिजॉन्टल हो और इस तरीके से collision हो रहा हो, तो इस वाले केस में कॉन्टैक्ट पॉइंट क्या हो गया बेटा, इस वाले केस में आप बोलोगे सर जी कॉन्टैक्ट पॉइंट हो गया ये। इस पे अगेन अगर हमें नॉर्मल निकालना हो तो फिर वही बात कि पहले निकालना होगा टेंजेंट, तो ये बनेगा बेटा टेंजेंट, टेंजेंट के परपेंडिकुलर, तो टेंजेंट के परपेंडिकुलर दोबारा से ये बनेगी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। तो अगर आप ध्यान से देखें तो दीवार से जब collision हो रहा है, किसी बॉल से अगर collision हो रहा है किसी बॉल का, किसी स्फेरिकल ऑब्जेक्ट का, तो जो लाइन ऑफ इम्पैक्ट वाली लाइन आ रही है बेटा वो बेसिकली उस दीवार के ही परपेंडिकुलर आ रही है। यहां पर ये लाइन ऑफ इम्पैक्ट, यह है दीवार के परपेंडिकुलर। ऐसे यहां पर भी ये ब्लू मार्कर वाली क्या है लाइन ऑफ इम्पैक्ट, जिससे दीवार से एंगल कितना है परपेंडिकुलर 90 डिग्री। तो यहां से हम बोल सकते हैं कि दीवार से collision के केस में लाइन ऑफ इम्पैक्ट बन जाएगी दीवार पर परपेंडिकुलर। तो वही मैंने लिखा हुआ है दीवार पर परपेंडिकुलर। तो इन दोनों केस में, इस वाले केस में भी और इस वाले केस में भी जो आंसर आएगा वो आएगा दीवार पर परपेंडिकुलर। तो हम सिंपल समझ गए कि अगर मान लो स्फेरिकल बॉडीज हो तो उनके लिए दोनों के सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन क्या बनेगी, लाइन ऑफ इम्पैक्ट। और अगर दीवार से collision होगा तो दीवार पर परपेंडिकुलर जो होगा वो हो जाएगी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। और इस चैप्टर में मेनली जो हम डील करते हैं बेटा, दो तरह के collision हम इस चैप्टर में बेसिकली पढ़ेंगे। एक तो वो कि जब दो स्फेरिकल बॉडीज आपस में collision करें तो क्या होता होगा, और अगर कोई बॉल किसी दीवार से या भारी ऑब्जेक्ट से कॉन्टेक्ट करती होगी तो क्या होता होगा। तो दोनों केसेस में हमें लाइन ऑफ इम्पैक्ट बनाना आना चाहिए। पहले केस में इस दोनों के सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन और दूसरे केस में दीवार पर परपेंडिकुलर। आगे देखते हैं। नेक्स्ट है कि बेटा collision के टाइप क्या है, कि कैसे collision को हम समझाएं कि collision के टाइप क्या है। तो पहला आता है इसके अंदर बेटा वो है हेड ऑन collision या फिर वन डी collision या फिर डायरेक्ट collision। अगर आप अपनी एनसीईआरटी देखेंगे तो उसके अंदर इसका नाम डायरेक्ट collision भी मिलेगा आपको, हेड ऑन भी मिल जाएगा कहीं ना कहीं, और कहीं इसका वन डायमेंशन नाम भी होता है। तो तीनों का मतलब एक ही टाइप का collision है, हेड ऑन, वन डी या डायरेक्ट। का क्या कहानी है इसके अंदर कि when line of motion is along line of impact, LOM मतलब line of motion and LOI is line of impact.
मतलब अगर लाइन ऑफ मोशन ऑब्जेक्ट्स की लाइन ऑफ इम्पैक्ट के ही अलोंग हो तो वो जो मोशन होता है वो होता है हेड ऑन या वन डी या डायरेक्ट collision. फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मान लो ये एग्जाम्पल है, इसके अंदर वही एक बॉल ए वो यहाँ आने के बाद इस बॉल से collision करती है, तो इस बॉल से अगर collision कर रही है तो इस ये जो बॉल है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो ये जो लाइन है ये, ये लाइन हो गई इसकी मोशन की लाइन, तो इसे हम बोल सकते हैं लाइन ऑफ मोशन। हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, लाइन ऑफ मोशन। और अगर ऐसे हम बात करें लाइन ऑफ इम्पैक्ट की, तो अभी हमने पीछे ही देखा है कि दीवार के केस में दीवार पर जो परपेंडिकुलर होती है बेटा वही उसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट होती है। तो इस वाले केस में भी जो लाइन ऑफ इम्पैक्ट होगी वो भी यही लाइन होगी, तो ये लाइन ही क्या हो गई बेटा इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। तो मैं कह सकता हूं कि लाइन ऑफ मोशन, क्योंकि ये तो रेस्ट पे है वॉल, तो, तो मतलब ऑब्जेक्ट्स की बात करें तो केवल एक ए ही चल रहा है, तो लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ इम्पैक्ट दोनों एक ही लाइन पे है, तो ये collision है हेड ऑन। हेड ऑन का मतलब एक तरीके से हेड टू हेड कॉन्टेक्ट हो रहा है, या फिर अब वन डी मतलब वन डायमेंशनल, कि collision के बाद जब ये दीवार से collision करेगी ये बॉल ऐसे, तो collision के बाद भी जो फोर्सेज लगेंगे वो इसी डायरेक्शन में लगेंगे, मोमेंटम जो बदलेंगे वो इसी डायरेक्शन में बदलेंगे। या यूं कहूं कि बॉल अगर इस तरीके से आई है तो टक्कर के बाद भी इसी डायरेक्शन में ही ऊपर जाएगी, इसे बोलेंगे वन डायमेंशनल collision. तो ये हो गया बेसिकली वन डायमेंशनल collision. एक और एग्जांपल यहाँ पे मैंने ले रखा है कि मान लो बेटा दो बॉल है, लेट सपोज कि ये बॉल है रेस्ट पे, ठीक है, ये बॉल है रेस्ट पे और ये बॉल मूव कर रही है किसी यू स्पीड से। तो अगेन हम बात करें बेटा कि ये ही हो गई इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट, क्योंकि सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन है। और अगर हम देखें तो बॉल कैसे मूव कर रही है, बॉल इसी डायरेक्शन के अलोंग मूव कर रही है, तो यही जो लाइन हो गई, ये यही जो लाइन है यही हो गई इसकी लाइन ऑफ मोशन और यही हो गई इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। तो again line of motion line of impact पे है। तो अगर ये बॉल ऐसे है और ये बॉल ऐसे हिट हुई ऐसे, तो अगर इस लाइन के अलोंग फोर्सेस लगेंगे तो मोमेंटम भी इसी लाइन के अलोंग बदलेंगे। मतलब अगर पार्टिकल ऐसे चल रहा है तो टक्कर के बाद भी दोनों पार्टिकल या दोनों ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी इसी लाइन के अलोंग होगी, इसी वन डायमेंशन में होगी, इसलिए इसे वन डायमेंशनल या एक तरीके से हेड ऑन collision भी कहते हैं। इसे और बेहतर से समझने के लिए मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल भी लेके आया हूँ। आपने देखा होगा बेटा कैरम बोर्ड होता है, हम घरों में खेलते हैं कैरम बोर्ड। तो कैरम बोर्ड में जब हम क्वींस को हिट करते हैं, लेट सपोज किसी स्ट्राइकर से, तो कई बार ऐसा होता है कि जब हमें सीधी चाहिए होती है वो, तो हम उसे हिट करते हैं तो हेड ऑन collision होता है। तो देखिए बेटा, मान लो जैसे ये हमारे पास एक तरीके से कैरम बोर्ड है और हम सिर्फ, अ, दो ही क्वींस पे फोकस कर रहे हैं, एक है हमारे पास कोई क्वीन और एक है स्ट्राइकर।
अगर मान लो कभी इस गेम में ऐसी सिचुएशन बन जाए कि मुझे इस क्वीन को एकदम स्ट्रेट लाइन मूव कराना है, मतलब मुझे इस क्वीन को एकदम सीधा लेके जाना है, मतलब कुछ भी एक तरीके से गेम में मैं कहीं पे हूँ तो मुझे इसको स्ट्रेट लाइन में लेके जाना है, तो अगर इन हम स्फेरिकल बॉडीज मान लें तो आप देखेंगे इनकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट क्या होगी, दोनों को सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन। लेट्स सपोज इसका सेंटर ये है, इसका सेंटर ये है, तो दोनों को ज्वाइन करने वाली लाइन हो गई ये, तो ये हो जाएगी इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। और लेट्स सपोज मैंने मान लिया कि क्वीन जो है वो है रेस्ट पे, तो अगर मैं इस स्ट्राइकर को इसी लाइन पर लेके जाऊं जो इसकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट है, तो मैं देखता हूं कि क्या होगा। दोबारा सुनना, दोनों के सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन हो गई लाइन ऑफ इम्पैक्ट, तो ये जो लाइन है बेटा ये होगी line of impact. Queen rest पे है तो जो इस डायरेक्शन में भी स्ट्राइकर मूव करेगा वही हो जाएगी लाइन ऑफ मोशन। मैंने मान लिया कि मैं इसे लाइन ऑफ इम्पैक्ट के ही अलोंग लेके जाता हूं, तो मैं इसी लाइन के अलोंग लेके जा रहा हूं इस स्ट्राइकर को। तो ध्यान से देखना आप, ये देखा आपने क्या हुआ, आपने देखा होगा अगर आप बहुत क्लोजली देखेंगे कि टक्कर के बाद भी दोनों पार्टिकल उसी डायरेक्शन में मूव करे, स्ट्राइकर और क्वीन दोनों उसी लाइन के अलोंग गए जिस लाइन के अलोंग collision हुआ, या फिर हम कहें ये एक तरह का जो collision है वो है हेड ऑन collision. दूसरा होता है बेटा ऑब्लिक collision. तो पहले समझ लेते हैं ऑब्लिक collision में क्या होता होगा। कई बार क्या होता है कि जैसे मान लो कभी क्वीन हम यहाँ हमारी यहाँ पे होती है बेटा, और हमारा जो होल होता है वो बेसिकली यहाँ कहीं होता है। हम चाहते हैं कि स्ट्राइकर से इस क्वीन को इस तरीके से हिट करें कि ये क्वीन ऐसे मूव करे। ध्यान से देखना बेटा, हम ये चाहते हैं कई बार कि जो क्वीन है वो इस डायरेक्शन में मूव करे। तो अब अगर आप देखेंगे तो ये जो collision होगा इसमें क्या घटना हो रही होगी कि अगर मान लो बात वही करें लाइन ऑफ इम्पैक्ट की, तो दोनों लाइन को ज्वाइन करने वाली लाइन यही लाइन ऑफ इम्पैक्ट होगी। लाइन ऑफ इम्पैक्ट क्या होगी बेटा, यही होगी, ये होगी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। अब अगेन हमने मान लिया कि क्वीन रेस्ट पे है, तो अगर क्वीन रेस्ट पे है तो अगर मैं इसे इस डायरेक्शन में मूव करूंगा स्ट्राइकर को, तो ये हो जाएगी इसकी लाइन ऑफ मोशन। तो देखना बेटा लाइन ऑफ इम्पैक्ट कहां है, इस लाइन के अलोंग ऐसे, ये है लाइन ऑफ इम्पैक्ट। और लाइन ऑफ मोशन की बात करूं तो जिस डायरेक्शन में स्ट्राइकर मूव करेगा वो लाइन ऑफ मोशन, क्योंकि वो तो रेस्ट पे है, तो ये हो गई बेटा लाइन ऑफ मोशन। तो अगर लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ इम्पैक्ट अलग हो तो देखते हैं क्या होगा। तो जैसे सपोज collision करते हैं तो आपने देखा क्या हुआ कि collision के बाद ये क्वीन सीधा नहीं गई, क्वीन कहीं ऐसे चली गई। दोबारा देखें बेटा कि अगर लाइन ऑफ इम्पैक्ट है ये और लाइन ऑफ collision है ये, मतलब दोनों का सॉरी लाइन ऑफ इम्पैक्ट है ये और लाइन ऑफ मोशन है ये, तो आप देखते हैं क्या होगा। देखा आपने, ये गया स्ट्राइकर इस डायरेक्शन में और क्वीन गई थोड़ी इस डायरेक्शन में। तो ये जो collision होता है ये है ऑब्लिक collision या टू डायमेंशनल collision, जिसमें टक्कर के बाद दोनों की वेलोसिटी एक ही लाइन में नहीं होती है। तो इसी को प्रिंटेड फॉर्म में मैंने लिखा हुआ है।
तो बेटा जैसे कि ऑब्लिक में है कि when line of motion of one body और both bodies are not same as L O I, L O I मतलब लाइन ऑफ impact. मतलब जैसे हेड ऑन में था, हेड ऑन में तो क्या हो रहा था बेटा कि जैसे आप यहाँ पे देखिए तो इसमें ये जो लाइन है यही लाइन लाइन ऑफ मोशन थी दोनों बॉल्स की, और यही लाइन क्योंकि अगर ये दोनों बॉडीज हम कह सकते हैं स्फेरिकल बॉडीज हैं और स्फेरिकल बॉडीज के लिए उनकी ज्वाइनिंग लाइन ही उनके लिए लाइन ऑफ impact बनती है, तो ये ही उनके लिए लाइन ऑफ impact थी और ये लाइन ऑफ मोशन थी। तो हमने कह दिया था कि यहाँ पर जो collision था वो हेड ऑन था। ऑब्लिक में क्या होगा कि लाइन ऑफ मोशन किसी एक बॉडी का दोनों बॉडी का along the line of impact नहीं होगा। जैसे example के लिए मान लीजिए ये कोई बॉल ए है और ये कोई बॉल बी है, ठीक है, बॉल भी हमने रेस्ट पे मान ली और बॉल ए कहीं ऊपर जा रही है इस प्रकार से, तो जब ये ऐसे जाएगी, मान लीजिए बॉल बी इस तरीके से रखी हुई है बेटा, बॉल भी ऐसे और बॉल ए से साइड से निकली इस तरीके से, जब ये इसको टच करती हुई निकलेगी तो हम कह सकते हैं कि ये जो लाइन है, ये जो लाइन है बेटा, ये, ये हो गई इसके लिए लाइन ऑफ मोशन, ये तो रेस्ट पे है तो ए के लिए जो लाइन है वही हो गई लाइन ऑफ मोशन। अब दोनों स्फेरिकल बॉडीज हैं, दोनों स्फेरिकल बॉडीज है तो हम कह सकते हैं कि दोनों के लिए जो ये लाइन होगी, दोनों के सेंटर्स को मिलाने वाली जो ये लाइन है बेटा, ये लाइन क्या हो जाएगी, लाइन ऑफ impact. और लाइन ऑफ impact को खींचने का या बनाने का दूसरा तरीका मैंने क्या बताया था कि कुछ कॉन्टैक्ट पॉइंट पर एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ये कॉन्टैक्ट पॉइंट पर पहले हमने क्या बनाया होगा, मान लो एक बेटा एक टेंजेंट बनाया, ये टेंजेंट, इस टेंजेंट के ही हमें क्या लगाना था, परपेंडिकुलर, और टेंजेंट के हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो अपने आप ही वो लाइन जो आई वो सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली आ गई। मतलब जो इसमें अब होगा तो इसमें क्या हुआ कि लाइन ऑफ impact इस डायरेक्शन में है और लाइन ऑफ मोशन इस डायरेक्शन में, मतलब कुछ एंगल पे है, लाइन ऑफ मोशन है ऐसे और लाइन ऑफ impact है ऐसे। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर टक्कर के बाद ये दोनों एक ही लाइन में नहीं रहेंगे, एक प्लेन में, हम कह सकते हैं एक प्लेन में चले जाएंगे। मान लीजिए कोई एक्स वाई प्लेन है तो एक्स वाई प्लेन में दोनों बॉल्स मूव करेंगी टक्कर के बाद। मान लीजिए एक बॉल कुछ इस प्रकार से हो गई और मान लीजिए दूसरी बॉल कुछ इस प्रकार से हो गई, ये बी बॉल है और ये ए बॉल है। तो इनके लिए जो डायरेक्शन आई टक्कर के बाद, तो हम कह सकते हैं कि collision के बाद जो डायरेक्शन आई वो कोई एक सिंगल डायरेक्शन नहीं है, वो एक स्ट्रेट लाइन नहीं है, वो एक प्लेन में मूव करेंगे। क्यों? क्योंकि यहां पर लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ impact अलोंग नहीं थे, जैसे कि हेड ऑन में था। हेड ऑन में क्या था, दोनों एक ही लाइन में थे, इसे टक्कर के बाद दोनों इसी लाइन में चलते रहते थे क्योंकि मोमेंटम इस डायरेक्शन का ही चेंज हो रहा है। यहां पर बेटा मोमेंटम चेंज हो रहा है इस डायरेक्शन का, क्योंकि लाइन ऑफ impact है ये, तो वेलोसिटीज का केवल ये वाला कंपोनेंट ही बदलेगा, कौन सा, जो लाइन ऑफ impact के अलोंग आता है। मतलब कुल मिला के आप ये याद रखेंगे कि जब line of impact line of motion के अलोंग नहीं होती है तो वो जो होता है वो ऑब्लिक या टू डायमेंशनल collision होता है। फिर एक एक को पढ़ेंगे। पहले पहले हम मोस्ट ऑफ द चैप्टर में 90% ऑफ द चैप्टर में जो हम पढ़ेंगे हमारे सिलेबस में वो है हेड ऑन या डायरेक्ट collision, या फिर इसे हम बोलेंगे हेड ऑन या डायरेक्ट impact. तो इसको एक बार देखते हैं कि इसमें अंदर क्या हो रहा होगा।
कि लेट सपोज मैंने मान लिया कि बेटा दो बॉडीज हैं, एक बॉडी ए और एक बॉडी बी। तो एक बात तो हम जानते हैं कि बेटा अगर इन बॉडीज को collision करना है तो ये बात तो तय है कि जो रियर बॉडी है, जो पीछे वाली बॉडी है, उसकी स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए। भाई अगर मान लो बेटा इसकी स्पीड सिक्स मीटर पर सेकेंड है और पीछे वाले की स्पीड फोर मीटर पर सेकेंड है, तो ये वाला तो कभी इसे पकड़ ही नहीं पाएगा, तो collision संभव ही नहीं है। मतलब अगर कॉन्टैक्ट collision चाहिए तो ये बात तो तय है कि रेयर ऑब्जेक्ट, जो पीछे वाला ऑब्जेक्ट है जो इसे अप्रोच कर रहा है, उसकी कुछ स्पीड इससे ज़्यादा होनी चाहिए, नहीं तो ये इसे कभी collision नहीं कर पाएगा। तो अगर इस तरीके से collision हो रहा है तो यहाँ पे एक बात तो तय है कि जो यू ए है that is greater than U B, जो यू ए है वो यू बी से बड़ा है। इसे थोड़ा ढंग से लिख दे अपन, तो ये जो यू ए है वो यू बी से बड़ा है। तो वही इसके अंदर लिखा हुआ है कि to understand what happens in a head on impact, let us consider two balls A and B of masses M A and M B. Let suppose इसका मास एम ए और इसका मास एम बी है, moving with velocities U A and U B. ये यू ए से मूव कर रही है और ये यू बी से मूव कर रही है। हेड ऑन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अगर हम बात करें दोनों का लाइन ऑफ मोशन है बेटा यही, और अगर दोनों स्फेरिकल बॉडीज हैं तो दोनों के सेंटर्स को ज्वाइन करने वाली लाइन ही लाइन ऑफ impact है, तो यही हो गई लाइन ऑफ मोशन और यही हो गई लाइन ऑफ impact, इसलिए इसे हम क्या बोल रहे हैं, हेड ऑन collision. अब वही लिखा हुआ है कि दोनों सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। Velocity U A is larger than U B so that ball A hits the ball B. अगर बॉल ए को बॉल बी को हिट करना है तो बॉल ए की स्पीड ज्यादा होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये इसके पास आएगी और अब बी को कंप्रेस करना शुरू करेगी। तो वही लिखा है कि during the impact both the bodies push each other, दोनों बॉडीज एक दूसरे को पुश करेंगी and first they get deformed. ये थोड़ी सी डिफॉर्म होंगी, अगर एक दूसरे को पुश करेंगी तो थोड़ी डिफॉर्म होंगी, till the deformation reaches a maximum value, एक मैक्सिमम वैल्यू तक ये इसको डिफॉर्म करेगी and then they try to regain their original shapes due to elastic behaviour of the materials forming the balls. ये सिंपल सी बात बता रहा है कि पहले एक दूसरे को कंप्रेस करेंगी, कंप्रेस करने के बाद एक ऐसी स्टेज आ जाएगी जब इनके बीच में डिफॉर्मेशन मैक्सिमम होगी, उसके बाद ये एक दूसरे से अलग होने की कोशिश करेंगे, अपनी ओरिजिनल शेप को रिगेन करने की कोशिश करेंगे और वो जो उनकी कैपेसिटी होगी अपनी शेप को रिगेन करने की वो बेसिकली डिपेंड करेगी इनके elastic बिहेवियर पर, इनके बॉल्स के मटेरियल पर और मटेरियल्स के बेसिस पर भी अपनी शेप को रिकवर करने की कोशिश करेंगे। तो ये बेसिकली एक तरीके से एक ओवरव्यू है कि हेड ऑन collision में क्या होता है कि पहले रेयर ऑब्जेक्ट की स्पीड ज़्यादा होने के कारण वो एक दूसरे को पुश करते हैं, पुश करने के बाद एक स्टेज ऐसी आती है जब उनकी डिफॉर्मेशन मैक्सिमम हो जाती है, उसके बाद वो अपनी ओरिजिनल शेप्स को वापस कवर करने के लिए, वापस रिकवर करने के लिए elastic बिहेवियर के बेसिस पर इंटरनल फोर्सेस प्रोड्यूस करते हैं और अपनी शेप को रिगेन करने की कोशिश करते हैं।
तो यही यहाँ पर बेटा इसकी तीन स्टेज अलग अलग दिखा रखी हैं। तो ये तो वो स्टेज है इंस्टेंट व्हेन impact begins, कि यहाँ से अब एक दूसरे को पुश करना स्टार्ट होता है। कहानी वो रही होगी कि अगर ये पुशिंग हुई होगी, अगर ये ए ने बी को हिट किया होगा, तो एक बात तो तय है बेटा कि यू ए ज्यादा रही होगी यू बी से, तो U A is greater than U B. ये इसको हिट करेगी, हिट करने के बाद एक दूसरे को पुश करेंगी, पुश करने के बाद ये एक ऐसा मोमेंट आएगा जब दोनों के बीच के जो डिफॉर्मेशन होगी वो मैक्सिमम होगी। तो वही लिखा हुआ है instant of maximum deformation. Maximum deformation का मतलब हम समझ गए कि अब इसके बाद इन दोनों के बीच में कोई भी एक तरीके से कंप्रेशन नहीं होगा, वो एक मैक्सिमम स्टेज का कंप्रेशन हो चुका है। तो यहाँ से यहाँ तक बॉडी लगातार डिफॉर्म रही हुई है, बॉडी लगातार डिफॉर्म हुई है, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है बॉडी के अंदर डिफॉर्मेशन बढ़ रहा है, तो इसे बोलते हैं डिफॉर्मेशन पीरियड। जहाँ तक मैक्सिमम डिफॉर्मेशन हो गया वो हो गया डिफॉर्मेशन पीरियड। अब bodies अपनी ओरिजिनल शेप को कवर करने की कोशिश करेंगी, तो वही है कि डिफॉर्मेशन पीरियड के बाद अब bodies एक दूसरे की पर इस तरीके से फोर्सेज लगाएँगे कि अपनी ओरिजिनल शेप को रिकवर करने की कोशिश करें। मान लो ये एक तरीके से elastic collision रहा, या फिर bodies ने अपनी bodies ने अपनी शेप को कंप्लीटली रिकवर कर लिया, तो कुछ ऐसी हो जाएँगी। Collision के बाद दोनों की वेलोसिटी लेट्स सपोज हो गई वी ए और वी बी, और वो इस तरीके से अपनी शेप को रख लेंगी, इस तरीके से वो अपनी पूरी, पूरी शेप को रिकवर कर लेंगी। तो आप देखेंगे ये हो गई इनिशियल स्टेज, ये हो गई फाइनल स्टेज और ये हो गई इंटरमीडिएट स्टेज। तो जब मैक्सिमम डिफॉर्मेशन से ये वापस अपनी शेप में आते हैं या फिर वापस मटेरियल के बेसिस पर अपनी, अपनी शेप्स में रिकवर होने के बाद मोशन करते हैं, तो उस स्टेज को बोलते हैं रेस्टिट्यूशन पीरियड। मतलब जब मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आती है उसे डिफॉर्मेशन पीरियड, और जब ये अपनी शेप्स को कवर करने की कोशिश करते हैं वो होता है रेस्टिट्यूशन पीरियड। तो वही लिखा हुआ है, the time interval during which deformation takes place is called the deformation period. जब तक डिफॉर्मेशन होती है, जब तक वो एक दूसरे को पुश करते हैं, वो हो गया उसका डिफॉर्मेशन पीरियड। और आगे है कि the time interval in which the bodies try to regain their original shapes, वो टाइम इंटरवल जिसके अंदर bodies अपनी बॉडी अपनी ओरिजिनल शेप को रिकवर करने की कोशिश करती है, वो उनके लिए हो गया रेस्टिट्यूशन पीरियड। तो सिंपल ही हमने ओवरव्यू लिया हेड ऑन collision का। आगे देखते हैं नेक्स्ट है कि बेटे ऐसे हमने कंक्लूजन क्या निकाला कि जो हेड ऑन collision है या फिर किसी प्रकार का जो collision होगा उसमें कहानी यही होती होगी कि सबसे पहले वो एक दूसरे में एक तरीके से अप्रोच रख करते होंगे, एक दूसरे को पुश करना स्टार्ट करते होंगे, फिर दोनों के बीच में एक मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आ जाती होगी और उसके बाद वो एक दूसरे से सेपरेट होते हुए या फिर एक दूसरे पर इस तरीके से फोर्सेस लगाते हुए अपनी ओरिजिनल शेप्स को रिकवर करने की कोशिश करेंगे। तो इस सब कहानी में अगर आप देखें तो इन दो बॉल्स की अगर बात करें बेटा, तो हमेशा जब ये बॉल्स एक दूसरे पे पुश करेंगे ऐसे, अगर ये दोनों को एक दूसरे को पुश करेंगी ऐसे, लेट सपोज ये ए बॉल है, ये बी बॉल है, ये एक दूसरे को अगर पुश करेंगी तो इस ए वाले फोर्स पर लगे, ए वाली बॉल पर फोर्स लगेगा पीछे, तो इस तरीके से इस पर एक पुशिंग फोर्स लग रहा होगा लेट सपोज पीछे, एफ। और ऐसे ही अगर ऐसे ये पुश कर रही होंगी तो इस बी वाले पर फोर्स का लगेगा आगे। अब ऐसा समझे कि ये बॉल्स ऐसे हैं, अगर इसकी स्पीड ज्यादा है तो इस बॉल को ऐसे पुश करेगी, ऐसे इसे पुश करेगी तो इससे कहेगी तुम अंदर जाओ, इसका मतलब इस पर फोर्स कहाँ लगेगा बेटा? आगे। इस बी वाली बॉल पर फोर्स कहाँ लगेगा? आगे। और हर एक्शन की रिएक्शन होती है तो इसका रिएक्शन फोर्स हम बोल सकते हैं कि इस ए पर कहाँ लगेगा? पीछे। तो अगर बेटा मैं केवल ए को सिस्टम बनाता तो ए पर तो फोर्स है, अगर मैं केवल ए को सिस्टम बनाऊं तो ए पर तो एक फोर्स है एफ, और अगर केवल मैं बी को ही सिस्टम बनाऊं तो बी पर भी एक फोर्स है, वो क्या है? एफ। ये एफ इसकी स्पीड को लगातार कम करता है और ये एफ इसकी स्पीड को लगातार बढ़ाता है। लेकिन अगर हम सेंटर ऑफ मास की कहानी को यहां पर वापस समझें, अगर हम इन दोनों बॉल्स को एक सिस्टम बना दें, let suppose make system together, हमने इन दोनों बॉल्स को एज अ सिंगल सिस्टम देखें तो हम कह सकते हैं कि collision के दौरान जो फोर्स लगा है दोनों में, ये एफ और F, that will be a internal force. तो हम कह देंगे कि एफ बिकम इंटरनल फोर्स। अब अगेन आपका सवाल यही, सर ये इंटरनल फोर्स कैसे हुए? तो मैं आपको बोलूंगा बेटा वो कहानी याद करो जब मैंने आपको बताया था कि इंटरनल फोर्स क्या होता है कि जब किसी फोर्स का एक्शन रिएक्शन पेयर सिस्टम के ही अंदर हो जाए तो वो फोर्स हो जाता है इंटरनल फोर्स। मतलब अगर इनको सिस्टम बनाया तो नो एक्सटर्नल फोर्स, और हम जानते हैं अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं है इस डायरेक्शन में तो इस डायरेक्शन में मोमेंटम सिस्टम का कंजर्व रहेगा, मतलब C O L M, conservation of linear momentum is valid. तो यही इसका कंक्लूजन है। तो C O L M is valid कि इस लाइन के अलोंग या इस डायरेक्शन में कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, इसलिए इस लाइन में जो मोमेंटम होगा सिस्टम का वो कंजर्व होगा। तो वही लिखा हुआ है कि in all type of collision conservation of linear momentum that is C O L M is valid by considering two balls as a system because forces acting during collision will become internal. और इंटरनल क्यों बनेंगे? Because action and reaction both comes in the system. तो ऐसे अगर हम दोनों बॉल्स को हमेशा एक सिंगल सिस्टम बनाएंगे तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम हर प्रकार के collision में वैलिड होगा। बेटा नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन kinetic energy explanation in collision. मतलब हम देख रहे हैं कि kinetic energy के बेसिस पर भी collision को तोड़ा जा सकता है या फिर collision के टाइप्स बनाए जा सकते हैं।
तो जैसे मान लो इनिशियली वही दिखाया गया है कि दो बॉल्स हैं, कोई भी ए और बी। अब अगर वो ए वाला बी को हिट कर रहा है तो एक बात तो तय है कि जो ए की स्पीड रही होगी वो ज़्यादा रही होगी किससे, बी से। तो वही लिखा हुआ है U one is greater than U two initially. अब अगर इसकी स्पीड इससे ज़्यादा रही होगी तो इसने इसको पुश किया होगा और एक तरीके से दोनों के बीच में डिफॉर्मेशन प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो गई होगी। तो इस तरीके से ए बी में इस तरीके से पुशिंग स्टार्ट कर देगा, डिफॉर्मेशन स्टार्ट कर देगा। एक ऐसी स्टेज आएगी जब दोनों के बीच में मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आ जाएगी। मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आने के बाद अब ये बॉडीज डिफॉर्म होना बंद हो जाएंगी। अब ये मटेरियल के बेसिस पर अपने आप की शेप को रिकवर करने की कोशिश करेगी। तो जो फाइनल सिचुएशन होगी वो लिखी होगी डिपेंड्स अपॉन द मटेरियल। जो फाइनल सिचुएशन होगी बेटा वो मटेरियल पे डिपेंड करेगी। जो आउटकम आएगा वो मटेरियल elastic है या इनइलास्टिक है या परफेक्टली इलास्टिक है, उस तरीके से पे डिपेंड करेगा। तो एक हेड ऑन collision का मैं एग्जांपल देखते हैं बेटा। मैं दो बॉल्स कंसिडर कर रहा हूँ। Let suppose this is ball A, this is ball B. उसी तरीके से जैसे बोर्ड पर बनी हुई है। और अगर आप इन दोनों को देखें बेटा, ये अगर स्फेरिकल बॉडीज जैसा है, स्फेरिकल बॉडीज है, तो इनके सेंटर्स को मिलाने वाली जो लाइन होगी वही लाइन ऑफ इम्पैक्ट हो जाएगी। तो जो ये लाइन होगी यही हो जाएगी इनकी लाइन ऑफ इम्पैक्ट। और इसी डायरेक्शन में लेट सपोज दोनों मूव कर रहे हैं तो यही हो गई इनकी लाइन ऑफ मोशन। इसलिए ये हेड ऑन का एग्जाम्पल है। अब मैंने एग्जाम्पल मान लिया कि लेट सपोज ये 10 मीटर पर सेकेंड से आई कैप में मूव कर रही है और ये 6 मीटर पर सेकेंड से आई कैप में मूव कर रही है। तो अब मुझे पता है कि अगर इसकी स्पीड ज़्यादा है तो ये इसको अप्रोच कर लेगा। भाई हो क्या रहा होगा, ये थोड़ा कंपेरेटिवली स्लो चलेगा, ये तेज चलेगा, ये स्लो चलेगा, ये तेज चलेगा और ये इसको इस तरीके से अप्रोच कर लेगा। और ये वो इंस्टेंट आया जब ये इसको अप्रोच करेगा, हिट करेगा। ये हो गया इन दोनों का कॉन्टैक्ट पॉइंट। अब यहां से बात करें तो इसकी इनिशियल स्पीड है बेटा 10 मीटर पर सेकंड ए वाले की, और बी वाले की इनिशियल स्पीड है 6 मीटर पर सेकंड। तो इसकी स्पीड ज़्यादा है, इसकी स्पीड ज़्यादा है तो ये बी वाले को पुश करना कोश-, की कोशिश करेगा और ये इस तरीके से इसको पुश करेगा, ये इस तरीके से इसको पुश करेगा। अब अगर ऐसे पुश करेगा, इस तरीके से इसने इसको पुश किया होगा तो हम कह सकते हैं कि फोर्सेस लगे होंगे। इस अगर फोर्सेस की एफबीडी देखें तो इसने इसको कॉन्टेक्ट किया, ऐसे ऐसे पुश किया, तो इस पर एक फोर्स लगेगा बेटा कहाँ, इसकी स्पीड के ऑपोजिट डायरेक्शन में। मतलब मैं बोल सकता हूं कि ए वाली बॉल पे एक फोर्स लगेगा लेफ्ट साइड में और इस बी वाली की इस पे लगेगा एक फोर्स राइट साइड में। ऐसे हो गया सर, टू ब्लॉक्स में पढ़ते थे हम कि अगर ये दोनों पुश कर रहे हैं तो इस पर फोर्स लगेगा कहां पर, लेफ्ट डायरेक्शन में, और इस पर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा राइट डायरेक्शन में। तो अगर ए वाले की बात करें तो ए की स्पीड थी आगे 10 और इसमें फोर्स लगना स्टार्ट हुआ पीछे, तो इसकी स्पीड घटना शुरू हो जाएगी। लेट सपोज इसकी स्पीड हो गई 9 मीटर पर सेकेंड, और अगर बी की चर्चा करें तो बी की स्पीड भी थी आगे 6 मीटर पर सेकेंड, और बी पर collision के टाइम पर फोर्स भी आगे ही लगाए तो इसकी स्पीड बढ़ेगी। लेट सपोज इसकी स्पीड हो गई 7 मीटर पर सेकेंड। मतलब कहानी कुछ ऐसी है, इसने कुछ डिफॉर्म कर दिया इसको ऐसे, और डिफॉर्मेशन करने के बाद ए वाले की स्पीड है 7 मीटर पर सेकेंड सॉरी 9 मीटर पर सेकंड और बी वाले की स्पीड है 7 मीटर पर सेकंड। अब भी ए वाले की स्पीड ज्यादा है तो ए वाला और कंप्रेस करेगा, ये दोनों और डिफॉर्म होंगी। जैसे ये दोनों और डिफॉर्म होंगी, इस पर फोर्स पीछे की तरफ और बढ़ेगा और इस पर फोर्स आगे की तरफ और बढ़ेगा, तो इसकी स्पीड और कम होगी और बी वाले की स्पीड और बढ़ेगी। लेट सपोज इसकी स्पीड घट के हो गई 8 मीटर पर सेकंड और इसकी स्पीड भी बढ़कर हो गई 8 मीटर पर सेकंड, मतलब अब इन दोनों ब्लॉक्स की स्पीड हो गई है 8 मीटर पर सेकंड। दोनों की जो वेलोसिटी है वो सेम है 8 मीटर पर सेकंड राइट डायरेक्शन में। तो अब जो इनके अंदर डिफॉर्मेशन रही होगी बेटा, ये, ये जो डिफॉर्मेशन है, ये डिफॉर्मेशन है मैक्सिमम डिफॉर्मेशन, जो मैंने इंस्टेंट बना रखा था ये intermediate state during the collision, कि ए और बी के बीच जो एक डिफॉर्मेशन आई है ये मैक्सिमम है। और ये मैक्सिमम क्यों है? क्योंकि इस मोमेंट पर इन दोनों की वेलोसिटीज सेम है। बी वाले की वेलोसिटी भी 8 मीटर पर सेकंड हो गई है और ए वाले की स्पीड भी 8 मीटर पर सेकंड हो गई है। अब इस मैक्सिमम डिफॉर्मेशन के बाद ये फाइनल सिचुएशन किस प्रकार से होगी, फाइनल आउटकम क्या होगा, वो डिपेंड करेगा इनके मटेरियल्स पर। अगर ये दोनों बॉल्स परफेक्टली elastic होंगी तो ये अपनी बॉडीज को, ये अपनी जो शेप्स है उनको दोबारा रिगेन कर लेंगे, तो इनके अंदर फोर्सेस जनरेट होंगे और उन फोर्सेस जनरेट होने की वजह से ए वाला सेपरेट होने लगेगा बी से, और इस तरीके से बी से छूटता जाएगा, डिफॉर्मेशन छोड़ता जाएगा, छोड़ता जाएगा, और ऐसे ये एक दूसरे से अलग होते जाएँगे। और अलग होने के बाद अगर ये कंप्लीटली अपनी शेप को रिकवर कर लेंगे तो ये हो जाएगी एक तरीके से elastic बॉडी। जैसे मान लो अगर पूरी टक्कर के बाद ये शेप ऐसी हो जाएगी, तो ये हो गई परफेक्टली elastic collision कि जो ओरिजिनल शेप थी वो कंप्लीटली रिकवर हो गई है। और अगर मैक्सिमम डिफॉर्मेशन की स्टेज के बाद जब ये एक दूसरे से अलग होती हैं तो अलग होने के बाद भी दोनों के पास कुछ डिफॉर्मेशन रह जाए, लेट सपोज एक ही इस बी की सिचुएशन कुछ ऐसी हो जाए, इसके अंदर कुछ डिफॉर्मेशन हो जाए, तो इसे बोलते हैं इन elastic collision, जिसके अंदर पूरी की पूरी शेप रिकवर नहीं हो। और अगर मैक्सिमम डिफॉर्मेशन के बाद दोनों अलग ही ना हो, दोनों में कोई सेपरेशन की टेंडेंसी ही ना हो, दोनों एक बॉडी बनकर मूव करें, तो इस प्रकार के वन डायमेंशन collision को बोलते हैं परफेक्टली inelastic. Perfectly inelastic मतलब दोनों चिपक गए हैं, दोनों में किसी प्रकार की कोई elastic नेचर नहीं है और दोनों एक सिंगल बॉडी बनकर मूव करेंगे। तो इस तरीके से हम फोर्सेस की कहानी से या फोर्सेस के कंसेप्ट से बता सकते हैं कि जब दोनों की वेलोसिटीज मैक्सिमम हुई होंगी उस दौरान जो डिफॉर्मेशन हुई होगी वो मैक्सिमम हुई होगी। फिर फोर्सेस लगने के कारण, फोर्सेस डेवलप होने के कारण elastic नेचर है तो ये अपनी शेप पूरी रिकवर कर लेगा, कुछ ऐसी शेप हो जाएगी रिकवर होने के बाद। और अगर inelastic नेचर का है तो कंप्लीटली रिकवर नहीं होगा, कुछ डिफॉर्मेशन रह जाएगी। और अगर परफेक्टली elastic हुआ तो ये एकदम दोनों सिंगल बॉडी की तरह मूव करेंगे। तो यही यहां पर लिखा हुआ है बेटा, कि अगर u1 greater than u2 था तो मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आई, और सिचुएशन सी जो है वो डिपेंड करेगी मटेरियल पर। और वही लिखा हुआ है कि figure B shows deformation is maximum when the two balls attain equal velocities. जब दोनों की वेलोसिटीज इक्वल होंगी तभी जो डिफॉर्मेशन होगी वो मैक्सिमम होगी, और जो सिचुएशन सी है वो मटेरियल डिपेंडेंट होगी। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर मटेरियल्स कैसे हो, परफेक्टली elastic हो तो क्या होगा, परफेक्टली इलास्टिक हो और क्या होगा। अब कहानी है कि सर यहाँ पर लिखा तो है kinetic energy एक्सप्लेनेशन, अब Energy के बेसिस पर एक्सप्लेन करें तो अगेन अगर आप देखें इस पूरी कहानी को अगर मैं Energy के बेसिस पे समझाना चाहूँ तो देखो सिंपल सी बात है कि जब ये डिफॉर्म करना शुरू कर रहा था तो जब इनमें डिफॉर्मेशन शुरू हुई, लेट सपोज ये डिफॉर्मेशन इसमें शुरू हुई इस तरीके से, जब इनमें डिफॉर्मेशन शुरू हुई तो हो क्या रहा था कि मान लो दोनों की kinetic energy जो थी उसका कुछ हिस्सा डिफॉर्मेशन में चला गया। मतलब मैं बोल सकता हूं कि दोनों की kinetic energy अगर मान लो K one plus K two थी तो उसका कुछ हिस्सा किसमें चला गया बेटा, उसका कुछ हिस्सा इस डिफॉर्मेशन में चला गया है, और दोनों का कुछ हिस्सा इसमें चला गया है, ठीक है। उसके बाद जब मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आ गई होगी तो मैक्सिमम हिस्सा किसमें चला गया होगा, डिफॉर्मेशन में चला गया होगा। तो अब मुझे पता है कि दोनों की kinetic energy अगर K one plus K two थी उससे घटकर कुछ हो जाएगी, और जो वो लॉस रहा होगा वो इस डिफॉर्मेशन में हो गया होगा, इस बॉल्स के डिफॉर्मेशन में चला गया होगा। अब अगर बॉल्स परफेक्टली elastic हैं तो इस डिफॉर्मेशन को बिल्कुल एकदम छोड़ देंगे, मतलब जो स्टोर्ड Energy थी डिफॉर्मेशन में वो कंप्लीटली पूरी छूट जाएगी। तो मान लो डिफॉर्मेशन में जो Energy गई थी वो लेट सपोज ई गई थी, क्या गई थी, ई। तो इस दौरान जो Energy रही होगी वो क्या रही होगी, K one plus K two में से क्या कम हो जाए, ई। ध्यान देना बेटा, इनिशियल kinetic energy कितनी रही, K one plus K two. मान लो स्टोर हो गई इसके अंदर ई, अगर इसके अंदर ई Energy स्टोर हुई होगी तो मैं सिंपल सी बात कह सकता हूं कि अब kinetic energy बची होगी K one plus K two minus E. लेकिन जैसे ही अगर elastic collision है, ये पूरी की पूरी ई Energy दोबारा इसको दे देगा और इन दोनों की kinetic energy दोबारा से सम जो होगा वो K one plus K two ही हो जाएगा। वो अलग बात है कि दोनों kinetic energy individual change हो जाए, लेकिन जो दोनों का सम है वो K one plus K two ही रहेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर ये परफेक्टली elastic बॉडी हुई तो kinetic energy इनिशियली जो दोनों की थी सिस्टम की, वही सिस्टम की kinetic energy बाद में भी रहेगी। और अगर ये मान लो inelastic collision हुआ, inelastic collision हुआ तो क्या होगा बेटा, इसमें कुछ डिफॉर्मेशन रह जाएगी, और कुछ डिफॉर्मेशन रहेगी तो हम कह सकते हैं कुछ Energy इसके अंदर रहेगी, कुछ Energy बॉडी इसके अंदर रहेगी, तो जो kinetic energy है उसमें कुछ लॉस हमेशा रहेगा, उसके अंदर कोई ना कोई लॉस जरूर होगा। और अगर ये परफेक्टली inelastic हुई तो हम कह सकते हैं कि जो लॉस होगा वो मैक्सिमम होगा। क्यों? क्योंकि अब यहां के बाद जब लॉस मैक्सिमम हो चुका है, bodies अलग ही नहीं होना चाहती, bodies की कोई टेंडेंसी ही नहीं अलग होने की, तो जो लॉस रहा होगा, जो डिफॉर्मेशन रहा होगा वो मैक्सिमम रहा होगा। इसलिए इस प्रकार के collision में जो kinetic energy है वो सबसे ज्यादा लॉस होती है।
तो वही आगे समझाया हुआ है इसके अंदर बेटा कि अगर balls are perfectly elastic then forces develop inside them so they completely regain their original shapes. It means deformation energy is completed converted back into kinetic energy. This collision is called elastic collision. कि elastic collision में क्या होगा कि जो Energy, जो kinetic energy का सम, ध्यान रहे एक एक की बात नहीं कर रहे हैं, दोनों का जो सम था वो जो इनिशियली था वही बाद में बन जाएगा, क्योंकि जो डिफॉर्मेशन में Energy स्टोर्ड हुई होगी वो पूरी की पूरी रिकवर हो जाएगी। मतलब अगर मैं सिंपल सी बात कहूँ तो मैं ऐसा कह सकता हूँ बेटा कि अगर मान लो दोनों की kinetic energy कुछ इस प्रकार से थी थ्री प्लस फोर, यह है बिफोर collision. अगर बिफोर collision कुछ ऐसा है तो बाद में शायद दोनों की अलग-अलग चेंज हो जाए, लेट सपोज ये हो जाए फाइव प्लस टू, लेकिन दोनों का सम अगेन कितना रहेगा सेवन। इनिशियली भी कितना था सेवन और फाइनली भी कितना रहेगा सेवन। तो ये प्रकार का जो collision होगा जिसमें इनिश-, बिफोर और आफ्टर kinetic energy का सम कांस्टेंट हो जाए उसे बोलेंगे elastic collision. नेक्स्ट है बेटा इसके अंदर, if the balls are perfectly inelastic, अगर परफेक्टली इनइलास्टिक हुई इसका मतलब उनके अंदर कोई टेंडेंसी ही नहीं होगी अपने आप को अलग करने की, सेपरेट होने की, तो जो लॉस रहा होगा वो मैक्सिमम रहा होगा। क्यों? क्योंकि जो डिफॉर्मेशन आई होगी बॉल्स के बीच में वो तो मैक्सिमम डिफॉर्मेशन हो गई। अब ये मैक्सिमम डिफॉर्मेशन है तो लॉस सबसे ज्यादा रहा है, तो वही लिखा हुआ है कि balls have no tendency to regain their original shapes after situation B, so they continue to move with that deformed shape and velocity together. So deformation energy is not converted back. Deformation energy जो है वो कन्वर्टेड बैक नहीं होगी, तो maximum kinetic energy loss is present. ये हम याद रखेंगे कि जो परफेक्टली इनइलास्टिक होता है उसके अंदर kinetic energy का लॉस मैक्सिमम होता है। This collision is called perfectly inelastic collision. Next देखें तो वो है if the balls are inelastic. Inelastic मतलब कि एक तरीके से पार्शियली elastic है। पार्शियली मतलब उनके अंदर कुछ एक तरीके से टेंडेंसी है रिकवर करने की, लेकिन कंप्लीटली रिकवर नहीं कर पाती। तो balls try to regain shape partially, partially कुछ हिस्सा वो डिफॉर्म को रिकवर करने की कोशिश करते हैं। तो some part of maximum deformation is converted to original shape, कुछ हिस्सा ही कन्वर्ट हो पाता है, बट स्टिल डिफॉर्मेशन अकर्स, लेकिन फिर भी उनके अंदर डिफॉर्मेशन रहती है। मतलब डिफॉर्मेशन रहती है तो हम कह सकते हैं कि कुछ kinetic energy का हिस्सा डिफॉर्मेशन Energy की, की फॉर्म में रहता है, तो लॉस तो होगा। मतलब so loss of kinetic energy is there but not as large as that in perfectly inelastic. मतलब इसके अंदर लॉस तो होगा लेकिन वो लॉस इतना ज्यादा नहीं होगा जितना कि परफेक्टली इनइलास्टिक collision में होगा। तो इस प्रकार से हम collision के टाइप कर सकते हैं तीन kinetic energy के बेसिस पे, elastic, inelastic और परफेक्टली inelastic. Elastic का मतलब कि kinetic energy पूरी की पूरी रिकवर हो जाएगी, जो डिफॉर्मेशन में गई वो पूरी की पूरी रिकवर हो गई। परफेक्टली inelastic मतलब कुछ भी रिकवर नहीं होगी शेप्स, तो इसका मतलब जो kinetic energy है वो मैक्सिमम लॉस देगी। और तीसरा टाइप का होता है वो होता है inelastic collision, जिसके अंदर डिफॉर्मेशन का कुछ हिस्सा ओरिजिनल में कन्वर्ट हो पाता है लेकिन फिर भी डिफॉर्मेशन रह जाती है। और अगर डिफॉर्मेशन रही तो kinetic energy का कुछ हिस्सा डिफॉर्मेशन Energy में रहेगा, मतलब उसके अंदर भी लॉस होगा ही होगा। तो एक नोट और देखते हैं बेटा कि kinetic energy is not constant in entire process. इस बात को बहुत ध्यान से आपको याद रखना है थ्योरी के अंदर कि kinetic energy पूरी एंटायर प्रोसेस में कांस्टेंट नहीं है, इवन इन elastic collision. मतलब ऐसा हम कहते हैं कि elastic collision में kinetic energy conserve होती है, लेकिन वो केवल और केवल इनिशियल और आफ्टर वाली कंडीशन में होती है। बीच में जब वो प्रोसेसिंग चल रही होती है, डिफॉर्मेशन भी चल रही होती है, तो कुछ kinetic energy डिफॉर्मेशन में कन्वर्ट हो रही है, तो उस टाइम पर तो जो समय वो सेम नहीं रहेगा क्योंकि कुछ हिस्सा डिफॉर्मेशन में रहेगा। तो अगर एंटायर प्रोसेस की बात करें तो एंटायर प्रोसेस में kinetic energy conserve नहीं होगी, kinetic energy बिफोर और kinetic energy आफ्टर कंजर्व होगी। बीच में तो ट्रांसफर चल रहा है, बीच में तो kinetic energy का कुछ हिस्सा डिफॉर्मेशन में जा रहा है, तो वहां तो kinetic energy conserve नहीं है। तो वो हम याद रखेंगे कि kinetic energy is not constant in entire process even in elastic collision, as during collision some part of kinetic energy, जब वो बी वाली अपना सिचुएशन ली थी, जब मैक्सिमम डिफॉर्मेशन आ गई होगी उस टाइम पर kinetic energy का ही तो हिस्सा किसमें है बेटा, डिफॉर्मेशन में। तो वही लिखा हुआ है कि बिफोर collision या फिर during collision some part of kinetic energy is present in form of deformation, deformation energy, या फिर इसे हम बोल सकते हैं elastic collision के लिए elastic potential energy only before and after kinetic energy is same. सिर्फ पहले और बाद में ही kinetic energy सेम होगी, किसमें, केवल elastic collision में। देखो अगर inelastic और परफेक्टली inelastic है तब तो लॉस होगा ही होगा। तो जो कंजर्वेशन की बात है kinetic energy की, वो केवल किसके अंदर बात है बेटा, elastic के अंदर। लेकिन elastic के अंदर भी पूरी प्रोसेस तक, पूरी प्रोसेस में कंजर्व नहीं होती है, केवल बिफोर और आफ्टर होती है, मतलब सिचुएशन ए में और सिचुएशन सी में होती है। बी वाली प्रोसेस होती है उसमें kinetic energy conserve नहीं होती है। मतलब मैं कह सकता हूं कि जो अपन डायग्राम पढ़ा था ये, इसमें यहां और ये अगर सिचुएशन सी बन जाती, elastic collision होता, तो elastic के अंदर यहाँ और यहाँ ही kinetic energy conserve रहेगी। ये जो बीच का हिस्सा है ना, यहाँ पर, यहाँ पे जो kinetic energy है वो नॉट कंजर्व्ड, वो यहाँ पर कंजर्व नहीं होगी, नॉट कंजर्व्ड, क्योंकि यहाँ पर कुछ kinetic energy का हिस्सा किसमें जा रहा है बेटा, डिफॉर्मेशन में जा रहा है। तो वही नोट लिखा हुआ है कि maximum kinetic energy loss is present, ये नोट यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा कि deformation elastic potential energy only before and after kinetic energy is same in elastic collision, but momentum remains conserved in all types of collisions. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि kinetic energy आपको धोखा दे सकती है, kinetic energy वाली जो इक्वेशन है वो आपको धोखा दे सकती है, क्योंकि वो बी वाले पार्ट में नहीं लग पाएगी kinetic energy conservation की, लेकिन मोमेंटम कंजर्वेशन की जो इक्वेशन है वो हर टाइप की collision में वैलिड है, क्योंकि आप चाहे ए वाले हिस्से को लो, चाहे बी वाले हिस्से को लो, चाहे सी वाले हिस्से को लो, तीनों हिस्से में अगर आपने सिस्टम दोनों बॉल्स को बना रखा है तो जो फोर्सेस डेवलप हो रहे हैं वो इंटरनल बन रहे हैं, मतलब एक्सटर्नल फोर्स की एब्सेंस है, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है, इसलिए मोमेंटम कंजर्व तो हर टाइप के collision में हर स्टेज में होगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखेंगे कि kinetic energy is conserved only before and after in elastic collisions and momentum is conserved in all type of collisions. तो इसी के ऊपर एक थ्योरी का क्वेश्चन भी कई बार आ जाता है बेटा कि which of the following is true, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो पहला स्टेटमेंट है कि momentum is conserved in all collisions, बिल्कुल सही बात है सर, मोमेंटम सारे collisions में कंजर्व्ड है, but kinetic energy is conserved only in elastic collision. तो ये लाइन तो गलत हो गई कि kinetic energy in elastic collision में कंजर्व होती है, ऐसा तो कभी होता ही नहीं है, मतलब पहला स्टेटमेंट गलत, ये हमने थ्योरी में सीख ही लिया। सेकंड स्टेटमेंट है neither momentum nor kinetic energy is conserved, नहीं मोमेंटम तो कंजर्व्ड होता है, तो ये वाला भी गलत हो गया, पहला स्टेटमेंट भी गलत हो गया, दूसरा स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तीसरा है momentum is conserved in all collisions, ये सही बात है कि मोमेंटम हर प्रकार के collision में कंजर्व्ड है, बट नॉट kinetic energy. तो हाँ ये शायद सही लग रहा है क्योंकि हर प्रकार के collision में तो kinetic energy कंजर्व ही नहीं है भाई, इनइलास्टिक में और परफेक्टली इलास्टिक में तो लॉस होगा ही होगा, लेकिन मोमेंटम हर प्रकार के collision में कंजर्व रहेगा। तो स्टेटमेंट थर्ड जो है वो करेक्ट लग रहा है। एक बार फोर्थ भी पढ़ लेते हैं कि both momentum and kinetic energy are conserved in all collision, तो ये भी गलत हो गया क्योंकि kinetic energy तो कंजर्व नहीं होती है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत। तो स्टेटमेंट कौन सा सही हुआ कि momentum is conserved in all collision but not kinetic energy. तो जो आंसर आएगा बेटा वो हो जाएगा थर्ड स्टेटमेंट, जिसमें मोमेंटम हर collision में कंजर्व है लेकिन kinetic energy कंजर्व नहीं है। देखते हैं आगे।
आगे बेटे टाइप्स ऑफ collision. तो जो हमने पढ़ा है उसे समराइज कर रहे हैं बस, कि हमने जो collision इस पूरे, अ, लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, collision के टाइप पढ़े हैं। पहले हमने पढ़े बेसिक टर्म्स क्या क्या थी, line of motion, line of impact पढ़ा, फिर लाइन ऑफ impact कैसे फाइंड आउट करते हैं वो पढ़ा, फिर हेड ऑन पढ़ा, ऑब्लिक पढ़ा, फिर हमने elastic, inelastic, perfectly elastic पढ़ा। तो बेसिकली वो सब क्या थे, टाइप ऑफ collision थे। तो टाइप ऑफ collision में पहला हमने किया था on the basis of direction. तो हमने देखा कि डायरेक्शन के बेसिस पे, हिटिंग के बेसिस पे वो दो तरीके के थे, एक तो वन डायमेंशनल या हेड ऑन collision या टू डायमेंशनल या ऑब्लिक collision. वन डायमेंशनल का मतलब क्या था, एक collision in which the particle move along the same straight line before and after the collision is defined as one dimensional collision. मतलब हम सिंपल सी बात कह सकते हैं कि line of motion is along line of impact. अगर टक्कर के बाद भी दोनों की वेलोसिटी उसी डायरेक्शन पे होगी, और वो केवल कब होगी, जब लगने वाले फोर्सेस भी उसी डायरेक्शन में लगेंगे। तो वही लाइन लिखी हुई है कि line of motion, line of motion is बराबर लाइन ऑफ impact. वो जो केस होगा वो कौन सा केस हो जाएगा, हेड ऑन collision. दूसरा है टू डायमेंशनल collision या oblique collision. A collision in which particles move in the same plane at different angles before and after collision is defined as oblique collision. तो ये सिर्फ वही बात लिखी हुई है कि टक्कर के बाद दोनों एक प्लेन में जाते हैं, मतलब दो डिफरेंट डायरेक्शंस किसी प्लेन की दो डिफरेंट डायरेक्शन में जाते हैं तो वो ऑब्लिक collision होता है। और हम इसे सिंपल बोल सकते हैं कि line of motion is not equal to line of impact. Line of motion, line of impact एक ही लाइन पर नहीं होते हैं, तो वो जो collision है वो है ऑब्लिक collision. तो ये जो दोनों बेसिस थे वो थे on the basis of direction. इसी तरीके से on the basis of kinetic energy, जो हमने अभी अभी देखा, kinetic energy के बेसिस पे भी हम तीन प्रकार के collision पढ़ सकते हैं। एक है elastic collision, एक है inelastic collision और एक है परफेक्टली inelastic collision. तो डायरेक्शन के बेसिस पे दो हैं, हेड ऑन और ऑब्लिक, और kinetic energy के बेसिस पे तीन है, elastic, inelastic और परफेक्टली inelastic. Elastic के अंदर हमने क्या पढ़ा, a collision is said to be elastic if the total kinetic energy before and after the collision remains same. यहां फिर भी आप ध्यान देंगे तो केवल दो वर्ड लिखे हुए हैं, बिफोर और आफ्टर, ड्यूरिंग की बात नहीं की है, क्योंकि वो हमने अभी भी देख लिया कि ड्यूरिंग collision तो kinetic energy कंजर्व होती ही नहीं है। तो elastic के अंदर भी बिफोर और आफ्टर ही है। तो elastic collision का मतलब वही हुआ कि अगर kinetic energy बिफोर और आफ्टर कंजर्व हो जाए। Inelastic collision की बात करें तो एक collision is said to be inelastic if the total kinetic energy does not remain constant. Kinetic energy constant नहीं होगी क्योंकि कुछ हिस्सा डिफॉर्मेशन में स्टोर रहेगा। और परफेक्टली elastic collision की बात करें बेटा, the collision in which particles get stick together after the collision, दोनों पार्टिकल्स चिपक जाते हैं and is called perfectly inelastic collision. In this type of collision total लॉस ऑफ Energy, या फिर बोल सकते हैं loss of energy is maximum, कि जो परफेक्टली elastic होगा उसके अंदर kinetic energy का लॉस होगा वो मैक्सिमम होगा। तो बेटा इस तरीके से अपन ने इस लेक्चर में देखा कि collision क्या होता है, collision के लिए फिजिकल कांटेक्ट की नीड नहीं होती है, collision में कौन-कौन सी टर्म्स हम यूज करेंगे, line of motion, line of impact, line of collision, line of impact कैसे फाइंड आउट करते हैं। उसके बाद मैंने बताया आपको types of collision on the basis of direction, कि हेड ऑन collision होता है जिसे हम वन डी collision भी बोलते हैं, ऑब्लिक collision भी होता है। फिर हमने पढ़ा कि kinetic energy एक्सप्लेनेशन, कि kinetic energy किस तरीके से इसके अंदर, अ, collision की घटना के अंदर कंजर्व रहती है या नहीं रहती है, kinetic energy की प्रोसेस इनिशियली, बिफोर और आफ्टर क्या रहती है, ये हमने इसमें सीखा था। उसके बाद हमने लास्ट में पढ़ा था कि टाइप्स ऑफ collision का एक पूरा फ्लो चार्ट पढ़ा था। उसके अंदर हमने देखा था कि on the basis of kinetic energy और on the basis of direction जो collision था उनको एक तरीके से क्लासीफाई किया हुआ था। तो वो एक तरीके से पूरी टेबल, टेबल थी जो हमें याद होनी चाहिए थी। तो उसी पे बेसिस बिल्कुल थ्योरी, थ्योरी आज हमने पढ़ी थी, थ्योरी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस है बेटा, इन क्वेश्चंस को आप ट्राई कीजिएगा।